हस सरोकार जफर एहमद की प्रोपर्टी पर बुल्डोजर चला है बता दें की जावेद एहमद के घर से दो राइफल और तलवार बरामद हुई है बता दें प्रदेश के चर्चे तुमेश पाल हत्याकार्ट में योगी सरकार का मिट्टी में मिलादो अभियान शुरू हो गया है राजधानी लकनाउ सहित अने स्थानों पर हमलावरों की तलास में छापे मारी के बीच अब इस हत्याकार्ट में लिप्त लोगों और उनके सहयोग्यों के आवैद निर्माड पर बुल्डोजर चलाने की कारवाई शुरू हो गई है प्रियागराज विकास प्राधिकरण की टीम ने उमेश पाल हत्याकार्ट में नामजद अतीक अहमत के करीबी के घर पर बुल्डोजर से निर्मार धुस्त करने की कारवाई शुरू की है प्राधिकरण की टीम तीन करोड की कीमत वाली दो मनजिला मकान को ढहाने पहुची ये मकान चकिया इलाके में है इसी घर में अतीक की पत्नी शाइसता अहमत ने पना ली थी इसे जफर अहमत का बताया जा रहा है उमेश पाल हत्याकांट की साजिश के दोरान भी इस मकान का इस्तमाल किया गया बतादे कारवाई से पहले प्रशासन और पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुची और आसपास के मकानों को खाली कराया जिससे बुल्डोजर की कारवाई के दोरान उन्हें किसी प्रकार का नुकसान नहीं पहुचे दोस्तिकरण की कारवाई के दोरान मकान के अंदर से बंदूक और तलवार बरामद हुई है बसे पहले बुल्डोजर ने गेट तोड़े और घर की बाउंडरी को धोस्त किया है पताने प्रते सरकार की कैबिनेट मंतरी नंद गोपाल नंदी ने कहा है कि योगी आधितनात सरकार अपराधियों और माफियाओं के खिलाफ सक्त सक्त कारवाई करती रहेगी जिससे गुंडे अपराधियों का समूल नाश हो उन्होंने कहा जो भी अपराधि इस कांड में शामिल है वह बख्षे नहीं जाएंगे और इस खबर पर अधिक जानकारिक साथ हमारे समवादाता सागर हमसे जुडेंगे सागर उमेशपाल हत्याकांड में ताबर तोड बुल्डोजर एक्षन जारी है जी देखें मैयूरी आपको बता दू कि उमेशपाल हत्याकांड में अब एक्षन तेज हो गया है इसमें यूपी पुलिस के साथ जो प्रयागराज डेबलप्न अथौर्टी है जाट बीदिकारी आज हैंने के पहने थे ज्याएं know फिर् हमिशा का घर है जिसके हम जाने की पौण के ओर चुणानान फार्कार्रओं फासे बर Чामट का परवार यहां पर है तो सबसे बड़ी कारवाई अभी शूरू हो चुक prnd साथ साथ स्रीम योगी ने कहा था कि मिट्टे में मिला देंगे और एक तरफ तमाम जो राजमितिक बड़े नेता हैं उनका भी बयान आया था जेपियस राठोर ने भी कहा था कि जादा नोग जोग ना करें गाड़ी भी बलड सकती है तो कुल मिलाक एक सुबह एक संकेत दिय गया था और बात करूं लखनों कि तो यहां पर भी अकल देर रात प्रयागराज और चापे मारी कर अतीब के अहमेद तीसरा बेटा है असाद उसके तलास में चापे मारी लेकिन वह तो नहीं दिला लेकिन उसके साथ उसके पास जो लगज़े दो कारे थी उनको बरामत कर स तीज इसके अपने अमानेकर खाने में दाखिल कर दिया अब बात करूंगा प्रयागराज की जहां पर ढूमन के देखाराने उसको जो गर बिराने की प्रकृटिया शुरू हो चुकी है आसपास के जो लाके आसपास पर में जो बने घर हैं उनको खाली कराय गया था उसके जो जफर हमेद उसके घर पर लगातार बुल्डोजर चलना है और सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि बुल्डोजर की शुरुआत अब हो चुकी है अब देखना ये है कि किनके नपरादियों का नंबर कब कब आता है और सीम योगी की कारवाई कब तक और कहां कहां तक हो रही ह चुकी ये उसके की बड़ी कारवाई है और इसमें प्रुरुरी कारवाई कि है बिन पाबर तोर कारवाई हुए यह इसलिए क्योंकि इसमें रुमेज पाल हत्याकांड से जुड़े लोग थे इस वज़े से वहाँ के जो सरकिल के आजपास दोटे तकरीबं 10 पूर्वाय आगे भी जारी रहेगी ज में विरकूल और जाहिर सी बात है वी बुर्डोजर की आगे भी जारी रही कि क्योंकि इस से पहले भी लखनों और तमाम जो आसपास के जिलें जहां पर पूरवांचल से लेकर मध्यांचल तर वहां पर बुल्डज़ार चले और लगतार चल ले इस पर अपरादियों में खौफ तो है लेकिन कहीं नहीं के सबसे बढ़ी बात यह कि भी हाली में परसों की घटना अरबाज जो है जो क्रेटा कार चला रहता है जो क्रेटा कार इ किती बंबाजी किती उसके बादन को पुनिस ने इनकाउंटor में माझ गिरा है तो परादियों में जाहर से बात हैं सब्लें आगे बिजा ही जारी रहा और अभी जो और भी लोग और भी परके खुल के आएंगे जो अतीक के बेटे हैं उन्होंने एक एक अप्लिकेशन दायर की मिया जुकि थील के गया है अरजी दाकी कि गई कि अगर फैसी होती है तो फिरियो ना कि पुलिस के पुलिस उन्हें वहां पर ले जाए घटना इस्तल पर ले जाए फिर या फिर मियाई की रासत में ले जाकर क्योंकि उन्हें कहिना कि यह खौफ लग रहा है कि गाड़ी शाद इनकी भी पलड़ सकती है तो मुझे लगता है कि मैयोरी यह कारवाई आगे भी जारी रहेगी और बुल्डोजर की कारवाई बहुती जल्द आगे भी होने वाली है जी धन्यवास सागर तमाम जानकारियों के लिए दरसल उमेजपाल हत्यकांट के फरार अपराधियों और इससे जुड़े लोगों पर योगी सरकार की नजर पहले से ही तेड़ी है एक आरोपी अशुफाक जहां एंकाउंटर में मारा गया वहीं एक अन्य सदाकत को घिरफतार किया गया है वही अब अतीक एहमद और उससे जुड़े लोगों की आर्थिक समराज को भी ढहाने की कावायत शुरू हो गई है अवैद रूप से बनाए गए सभी निर्माड पर प्रियागराज विकास प्राधिकरन का बुल्डोजर आगे भी चलने की बात कही जा रही है बताया जा रहा है कि प्रियागराज विकास प्राधिकरन ने आतीक एहमत के करीबी वा हत्या में शामिल 40 लोगों के मकानों के दस्तावेज वाली फाइल खंगाली है और इस खबर पर हमारे समवाद दाता विवांसु हम से जुड़ेंगे विवांसु मेश पाल हत्याकांट में लगातार बुल्डोजर एक्सन जारी है जी मैयूरी आपको बता दे कि उद्दर प्रदेश के मुख्यमंत्री योग्या दिकिनाथ का जो कठत था कि माफियाओ को उसकी सुभात अब हो चुकी है बात की जाया तो प्रियागराज के अंदर में कही ना कहीं उमेश पाल हत्याकाट के बाद प्रदेश के अंदर में स्यासी मुटाबच चुका था प्रदेश का सदन चल्दा था सदन में विपक्ष लगातार कारवाईयों की मांग को लेकर सरकार को घेर रहा था उसी क्रब में आपको बताएं कि पुलिस संत्र जो है वो अपने एक्टिव मोड में आते हुए जहां एक अपराधी को एंकाउंटर करता है ठीक दूसरी बाद जहां घटना रखी जाती है मुस्लिब होस्टल के कमरा नंबर 35 उसमे तमाम जो लोग बैठे से उनके बारे में त जफर एहमद की घव बुलडोजर से धाहा जा रहा है आपको बताएं कि इसमें बात की जाएं तो जफर एहमद के घवपर कहीं ना कहीं है इसे प्रूबे मामले को लेकर जब तहकीकात पर जफर एहमद का किरुए जो योगदार था जो किरदार था वो साफ़कु उसके बा साथी अगर बात की जाए तो व्यागवास कमिस्ट्रिस के कई डीसिपी और साथी साथ पूरे शुरक्सा के इंतिजमात के साथ जफर एहमद के घर को गिराये जा रहा है वहीं अगर बात की जाए तो जफर एहमद पे आरोफ है कि माफियाओं को जो परिवार थे उनको पना देना, असाथी साथ अथी अगर उनके भाई के असरफ एक वेटी था जो पूरे परिवार को अतिजमात के समालताथा और सारे काम को देखताथा बात की जाएट तो अतीक एहमद तावाती जेल में बंद हैं, उसके तुरा जिम्मा कहीं जफर ईहमत के हाथ पने था अगर बात की जाएट तो अतीक एहमद के जो तमाई गुर्गे हैं उसकी पहचान की जारी है प्रियागराज विकास अपराधी करण अतीक एमत के करीबी और हत्या में शामिल 40 लोगों के मकानों के दस्तावेजों वाली फाइल को खंगाला है प्रियागराज नगर निगम के साथ मिलकर और जो इस अपराधी है जो भी अभी गिवस्त से बाहर है उनके तमामें पॉपर्टी को खंगाला जा रहा है कि आखिवन की कहा कहा पॉपर्टी है और कहीं ना कहीं आज अगर बात की जाए तो प्यागराज की अंदर में जब जेशिवियों का जुड निकला तो इससे साथ था कि जो उत्तर प्रदेश की पुलिस की जीवो टॉलरेंस की नीथी है उसके स्रहत कहीं ना कहीं जो कारवाईयों का दौर है उसकी अबसुर बात हो चीए अगर बात की जा तो इस मामलें के लेकर कहीं ना कहीं अब राज़िती गलियारों में भी सियासी घमसान बना हुआ है जहां एक तरफ सदन के अंदर में सुबे के मुख्यमंती माफियाओं को मिट्टी में मिलाने की बात करते हैं तो इस मामले को लेकर कहीं ना कहीं सरकार पर बड़ा हमला बोलते हैं अगर बात की जा मयूवी तो अभी अतिक अहमद की करीबी जफ़र एहमद की घर जब बुल्डोजर चलाने के वहां पे प्रसासन पहुंची और जब पहला हिस्टा गिराए गया है तो घर के अंदर ए- अगर फिलहाल में बात की जाए तो अतिक अहमद से जुड़े जो चालिस लोग है जिनके नाम अभी सामने आये हैं उनके भी प्रॉपर्टी को खंगाला जा रहा है और माना जा रहा है वैयूरी कि जल्द से जल्द अब जफर के घर के बाद जो इसे घटना में ते तमाम ल मामले को लेकर देखे तो आज प्रदेश का जो सियासी का मतान है वो तेज है बीटे दिन में अगर बात की जाए तो अतिक अहमद की पत्वी ने मुख्यमंत्वी योगी अलितनाथ को पत्र लिखकर और परिवार की वक्षा और साथी साथ से अपने अतिक अहमद के अंकाउ दिन में हध्या हो सकती है इसकी आजनका जटाते हुए अगर बात की जाए तो आज यहानगी जो की अतीक कि पत्वद की है हम फेल्य को लिटम में साथ कि अगर पाथ की जायए सिसीटीवी फुटेज में गब खंगाल के पुलिस की बात की जाए तो जो तमाम सिसीटीवी फुटेज के नाम से लोगों की सिंबाक्त हुँ इसमें अतीक अहमत के पुत्व असद जैसा एक लड़का निकल के साबने आ उसके बाद अभी ये साफ नहीं होता है मगर मुहमद असद जो की अतीक अहमत का पुत्र है उसको भी बताया जा रहा है वो भी कहटे में कहीं अपना योगदान दिया था और बात करें तो ब्लैक सर्ट में जो लड़की की फोटो वाइरल हुई थी मयुरी उसको कहा गया है जिया अब देखने वाली बात यह होगी कि जहां एक तरफ पहला मकान की राय जा रहा है जो जफर एहमद का उसके ठीक बाद जो अन्य मकानों के डीटेल निकाले गए हैं क्या वो अवैद संपत्ती है या वैद है या अपिकमर करके बनाए गए इन सभी पहलूओं को पुलिस और साथिताथ प्रियागराज की जो लोकल सवालों को अपने पक्स में रखकर अपने सबूत बनाकर और आगे कोट में भी पेज़ करेगी आपको बताएं कि अभी एक मामला प्रकास में आया है जिसमें बताए जा रहा है कि उमेश हत्याकांड में सदाकत हाई कोट बार एसोशियेशन का अधिवक्ता नहीं था और ब अध़ी पतार के लोग अलग अलग तरीकों से हमला वर जो थे उनकी ऐसे सिकस्तं में लगे हुए हैं तो तमाम हमलावर के अधावित पर सब्लाट की पी एलरक है कि आखे विये अगर मदेस भी गये हैं तो कोई बी ऐसे एक्ट्वानिक गैजट पकरें यूज करें जिससे उनकी धर्पकर में आसानी हो सके अगर बात की जाए तो बीटे दिन लगतार उमेश पाल के तमाम जो वरिजन हैं उनसे कई जिम्मेदरार देता मंद्री मिलते आए हैं और सबकी तरफ से साफ तो अगर मयूरी देखा जाए तो आश्वासन ने दिया जा रहा है और कहा जा रह सुरू हो गई है अब बात की जाए तो आगे देखने वाली बात दिये होगी कि लगभग बताए जा रहा था कि छे सूटर्स पूरे मामले को अंडाब दिये थे और लगभग साथ संख्या में सूटर्स बैक अप में थे अब पूस्ताथ में जो अभियुक्त को पकड़ा ग जानकारी के मुताबक उसमें तमाम इमोशनल बाती थी तो क्या इसका कोई जवाब आया है अब को इसका कोई जवाब नहीं आया है और बुख्यमंत्री को पत्र लिखते हुए तीक एहमद की पत्मी प्रष्टा के तरफ से कहा गया है कि जेल के अंदर में उनकी पती और उन कि जहां एक तरफ अभी जो घटना के दौरान जो क्रेटा कार का चालक था जो घटना में बंदूख और साथी साथ क्रेटा गारी को चला रहा था उसको पुलिस ने था पकर करके कही ना कहीं से एक पहला एंकाउंटर किया उसके ठीक बात अगर बात की जाए तो मुस्लिम ह एक संदिक को पखला जो घटना में काई ना कहीं जो पूरी प्लैन मनाई गई उसमें अपना उसका एक बड़ा योगदान था उसको पखल के आगे कि कावाई की अब देखने माली बात यह होगी मैयोई कि इसमें जो तमाम सूटर्ज के नाम चल लाए हैं उनको कब तक पु देखने वाली बात होगी बहुत बहुत धन्यवाद में से जुनने के लिए पताने जावेद एहमद के घर से दो राइफल और वार बरामत की गई है उमेश पाल हत्याकार्ड में प्रियागा जिव विकास प्राधिकरण की टीम ने उमेश पाल हत्याकार्ड में नामजद अतिक एहमत की करीबी के घर पर बुल्डोजर से निर्मार ध्वस्त करने की कार्रवाई शुरू की है उमेश पाल हत्याकार्ड में नामजद अतिक एहमत की करीबी के घर पर बुल्डोजर इस खबर पर हमारे समभाद आता पवन हमसे जूड़िंगे प्रियागराज से पवन उमेश पाल हत्याकार्ड में योगी सरकार का मिट्टी में मिला दो अभियान शुरू हो गया है लगातार बुल्डोजर एक्सन जारी है बिल्कुल जिस तरीके से पीते 24 फरवरी को प्रियागराज के दूमन गंस्थाना छेत्र में राजू पाल मडर केस के मुख गवाव मेश पाल की दिन्दाडे गोलिया और बंमार कर हत्या कर दी गई थी और सदन में मुख मंत्री योगी अधितनात ने कहा था कि इस पूरे घटना क्रम में जितने भी अपरादी शामिल है उनको मिट्टी में मिला दिया जाएगा और आज उसी क्रम में बाबा का बुल्डोजर प्रियागराज में चल रहा है बता जा रहा है कि इस घटना क्रम के सदन में मुख मंत्री योगी अधितनात ने को मिल देए बता जा रहा है कि बुल्डोजर के लिए आसपास के मकानों को खाली कराया गया है किसा महौल देखने को मिल रहा है आसपास का अभी जो पहली कारवाई है ये अतिक एहमत का सबसे करीवी बताया जा रहा है कि घटनक के बाद इस योगी ने अतिक एहमत की पत्नी साइस्ता परवीन को अपने घर में पना दी थी अपने घर में सर्ण दी थी जिसकी वज़े से अतिका सबसे करीवी माना जा रहा है उसी को फिरफ कर्वाई की जा रही है और इस तरीके लगातार करवाई चाहरा है कि जल्दी और बी डिकारवाई देखने को मिलेगी जी और और कितनों पर बुल्डोजर की गास गिड़ सकती है PDA की अधिकारियों की माने तो कई लोगों को चिनित किया गया है जितने भी अधिक एंड कंपनी के करीबी है, जितने भी घटना ट्रम में सामिल है उनके पूर्यत ब्रोड जुटाया जा रहा है और जल्दी उन पर भी कारवाई की जाएगी हाला कि कितने लोग चिनित किये गए हैं, किस तरह की और भी कारवाई होगी, अभी इसको इस पर श्रूप से बाते सामने नहीं आई हैं, लेकिन कयास लगाया जा रहा है कि जल्दी और भी बड़ी कारवाई देखने को मिलेगी, हाला कि आज यहां पर जिस तरीके से पीडिये की टीम ने कारवाई की है, बाली पूरी स्पोर्स यहां पर तैनाती गई, आरियाफ के जमान, पुलिस के जमान, तसा पीएची के जमानों की भी तैनाती की गई हो लगातार जो टीम है वो घर के अंदर सर्च आपरेशन कर रही है और भी किस तरह की चीजे घर के अंदर से अभी इसकी आजकारी कुष्टी नहीं हो पाई है जी पवन आप मौके पर मौजूद हैं, हम चाहेंगे अप दर्शकों के लिए पूरी तस्वीर दिखाने की कोशिश करें यह पहली तस्वीर है यह घर के अंदर से निकले हुए सामान है यह देखे एक इस तरीके सो यह तमाम यह फे थैदी कर से निकले हुए और बिदाफ में अधी मोजु आगा है यह तो Кई अड़ करीग है यह घर के अंदर से निकले हुए और भी तमान चीजे हो और यह घर विर न रखे हुई है आगए आगे और बेरा पैंना रहा है को और शुरॲ आप इस तरीके इहां किस तरीके पीडिये की टीम ने कारवाई की है ये ये तस्वीर है जिसमें अतीक एहमद दिख रहे हैं और ये वैसी की तस्वीर है हला कि घर के अंदर से और भी तमाम वो चीजे निकली हुई है जिनको भी अधिकारी को ने इसको सामने नहीं दिखाया है लेकिन अभी बहुत पवन बताया जा रहा है कि प्रियागराज विकास प्रादी करण ने अतीक एहमद की करीबी और हत्या में शामिल 40 लोगों के मकानों के दस्ता वेजो वाली फाइल को खंगाला है जी पीडिया के जुट अधिकारी है वो लगातार इस पुरे घटना क्रम को लेकर अपनी नजरे बनावे हैं तमाम ऐसे लोगों को चिन्य करण किया गया तमाम ऐसे लोग है जो इस घटना क्रम में शामिल है कहीं से भी सकड़ी से जोट रहे हैं पीडिया द्वारा उनकी प अने बाद पवन तमाम जानकारियों के लिए हैं दरसल उमेजपाल हत्याकांट के फरार अपरादियों और इससे जुड़े लोगों पर योगी सरकार की नजर पहले से ही तेड़ी है एक आरोपी अश्वाक जहाएं काउंटर में मारा गया वहीं एकन सदाकत को गिरफतार किया गया है वहीं अब अतीक एहमद और उससे जुड़े लोगों के आर्थिक समराज को भी ढहाने की कवाया तो शुरू कर दी गई है अवैद रूप से बनाए गए सभी निर्माड पर प्रियाग राज विकास प्राधिकरन का बुल डोजर आगे भी चलने की बात कही जा रही है बताया जा रहा है कि प्रियाग राज विकास प्राधिकरन ने अतीक एहमत के करीबी और हत्या में शामिल चालिस लोगों के मकानों के दस्तावेजों वाली फाइल को खंगाला है बतादे प्रदे सरकार की कैबिनेट मंतरी नंद गोपाल नंदी ने कहा है कि योगी सरकार अपराधियों पर और माफियाओं के खिलाफ सक्त सक्त कारवाई करती रहेगी से गुंडे अपराधि का समूल नाश होगा उन्होंने कहा कि जो भी अपराधी इसकान में शामिल है वे बकसने नहीं जाएंगे कारवाई से पहले प्रशासर और पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुचे और आसपास के माकानों को खाली कराये गया है जिससे बुल्डोजर की कारवाई के दौरान उन्हें किसी भी प्रकार का नुकसान नहीं पहुचे द्वस्तिकरण की कारवाई के दौरान माकान के अंदर से बंदूक और तलवार बरामद हुई है बसे पहले बुल्डोजर ने गेट तोड़े और घर की बाउंडरी को द्वस्त किया है बता दे प्यागराज विकास प्राधिकरड की टीम ने उमेश पाल हत्याकान में नामजद अतीक अहमत के करीबी के घर पर बुल्डोजर सिंडर्मार द्वस्त करने की कवाया तो शुरू की है प्राधिकरड की टीम तीन करोड की कीमत वाली दो मनजिला मकान को धाने पहुची ये मकान चकिया इलाके में है इसी घर में आतीक की पतनी शाइस्ता अहमत ने पना ली थी इसे जफर एहमत का बताया जा रहा है उमेश पाल हत्याकांट की साजिस के दौरान भी इस मकान का इस्तमाल किया गया बतादें प्रदेश के चर्चित उमेश पाल हत्याकांट में योगी सरकार कमिटी में मिलादो अभियान शुरू हो गया है राजधानी लकनओ सहीत अन्निस्थानों पर हमलावरों की तलाश में छापे मारी के बीच इस हत्याकांट में लिपत लोगो और उनके सायोग्यों के अवैद निर्माड पर बुल्डोजर चलाने की कवाया तो शुरू हो गई है कारवाई से पहले प्रशासन और पुलिस के अधिकारी मौके पर पहुचे और आसपास के मकानों को खाली कराये गया है जिससे बुल्डोजर की कारवाई की दौरान किसी भी प्रकार का नुकसान ना हो दौस्तिकरण की कारवाई की दौरान मकान की अंदर से बंदूक और तलवार बरामद हुई है बता दें कई पोश्टर्स भी बरामद हुए हैं जिसमें अतीक एमत की तस्विर नजर आ रही है आपको बता दें दुस्तिकरन के कारवाई के दौरान मकान से तमाम चिज़े बरामत की गई है उमेश हत्याकांट में ताबर तोड एक्शन जारी है उमेश पाल हत्याकांट के फरार अपरादियों और इससे जुड़े लोगों पर योगी सरकार की नजर तेड़ी है चपे चपे पर सुरक्षा विवस्ता के कड़े इंतजाम भी देखने को मिल रहे हैं आपको बता दें एक तरफ आरोपी अश्वाक जहां एनकाउंटर में मारा गया वहीं एक अन्न सदाकत को गिरफतार किया गया है वहीं अबतीक एहमद और उससे जुड़े लोगों की आर्थिक समराज को भी ढहाने की कवाया तो शुरू कर दी गई है और एक बार फिर से घटनेस्तल से हमारे समवादाता पवन हमसे जुड़ चुके हैं पवन लगातार बुल्डोजर की कारवाई जा रही है अगर सुरक्षा की बात करें तो सुरक्षा की कैसे इंतजाम देखने को मिल रही है जी बिल्कुल 24 परवरी को जब उमेश फाल हर्त्याकान की पूरी घटना को अंजाम दिया गया था उसके बाद से मुक्त मंतरी योगी आदी तनात ने सदन में कहा था कि घटना में सामिल सभी आरूपियों को मिट्टी में मिला दिया जाएगा उसकी ये जीती जाक्ती तस्वीर ये प्याग राज की है और बताया जा रहा है कि जाद यहाँ पर पीडियों की टीम कारवाई कर रही है कि अतिक एमत का सबसे करीबी बताया जा रहा है घट्टे के बाद से अतिक एमत की पत्नी को शाहिस्ता परवीन को इसी घर में पना दी गई थी और यहां पर पीडिये की टीम लगातार कारवाई कर रही है अगर सुरक्षा बेवस्ता की बात की जाए तो तस्वीरों बेदेख पवन क्या बुल्डोजर की कारवाई अभी जा रही है और ये कारवाई कब तक चलेगी? अब यहां पर पीडिये की टीम है वो अंदर और पुलिस की टीम है लगातार अंदर साच कर रही है गर के अंदर से तमाम आपती जनक वस्त में मिले हैं कहा जा रहा है कि यहां पर दो रिवालबर मिले हैं अलाकि बता जा रहा है कि वो जो रिवाल पर है वो एयर गन है लेकिन जब तक इसके अधिकारी कुरूप से पुष्टी नहीं हो जाती कहना खोड़ी सी जल्दबाजी होगी अलाकि कुछ तलवारे भी मिले हो तमाम ऐसे पोस्टर मिले हैं जो पुलिस के लिए कहा जा सकते ह है जी पावन यह जो बुल्डोजर की कारवाई हो रही है अभी तक इस पूरे मामले पर आला अधिकारियों का क्या कुछ बयान सामने आया है चुकि अभी कारवाई पुरी तरीके से खत्म नहीं हुए है कारवाई अभी भी जारी है तमाम यहाँ पर पुलिस प्येसियों आर्याथ के जवान है उनके अभी तैनाति की गई है और देखे एक बार फिर से यह बाबा का बुल्डोजर यह सुरुआत हो गई है फिर से तरीके से यह कहा गया था सदन में मुक्षमंत्री योगी अधितनात ने कहा था इस पूरे घटना में शामिल आरोपियों को मिट्टी में मिला दिया जाए गया और यह जितनी जाकी तस्वीर यह प्रयाग राज किया है जहां पर आज पीडिये की तीम दोरा द्वस्तिकरण की कारवाई की जा रही है जी जो बुल्डोजर की कारवाई है यह प्रयागराद में चल रही है और किन सहरों में इसका एक्षन देखने को मिल सकता है किस पर और गाज गिर सकती है बुल्डोजर की तुक्या जिस तरीके से आज लखनव के अपार्टमेंट से अतिक एहमत की करीवें को पुलिस टीम प्रेस कर रही है, उनको गीरफ़तार करे अलग-अलग अस्तानों से करी 50 लोगों को उठाया गया है, पुस्ताज की जा रही है वाहि trace को बेखने में की जा पावन अगर देखें तो इस पूरे मामने को लेकर विपक्ष घेरता हुआ नजर आया और इस तरह से बुल्डोजर की कारवाई हो रही है विपक्ष के मूँ पर ताला होगी बिल्कुल अगर सोसल मीडिया की बात करें या अपवाहों की बात करें तो अभी हाली में यह पुरे घटा करम का जो एक आरोपी है कि जिस तरीके मुस्यमंत्री योगी अधितनात ने साधन में कहा था कि तुझे घटा करम में शामिल आरोपियों को मिट्टी में मिला दिया जाएगा तो यह विपक्ष के लिए बड़ा जो है यहां पर जबाब कहा जाएगा और जो पहरवाई है एक बार और मैं दिखाना जाओंगा कि यह तस्वीर है यह देखे किस तरीके से इस मातान को दोस्त किया जा रहा है जिसके अनुमानित कीमत करीब दो करण रुपए के आसपास की गई है अला कि पीडिय के अधिकारियों ने अभी इसकी पुष्टी नहीं किये इसकी वास्त्री कीमत क्या है लेकिन कहा जा रहा है किसकी कीमत करीब दो करण के आसपास का और ये लाइव तस्वीरे है देखे किस तरीके से बाबा का बुलडोजर चल रहा है जिस तरीके से सदन में प्रवाई बुल्डोजर की चल रही है ये कब तक चलेगी आपके पीछे सुरक्षा के बारे इंतजाम देखने को मिल रहे हैं तस्वीरे भी जादा आप हमारे दर्शकों को दिखाने की कोशिश करें प्रवाई जारी है जब तक पुरे घर को पुरे माकान को जमीदोज नहीं कर दिया जाएगा तब तक कि ये जो है पुलिस के लिए अथियार का काम करेगी हमारे साथ पवन पटेल थे जो लगातार लाइव तस्वीरे प्रियाग राज से दिखा रहे थे बहुत बहुत धनेवाद पवन आपका हमसे जुनने के लिए मतारे माफियाती केमत के करीबी पर बुल्डोजर का आटेक देखने को मिला है लगातार बुल्डोजर की कारवाई की जा रही है उमेश हत्याकांट में तावर तोड एक्शन हो रहा है अभी के लिए इतना ही आगे आपसे फिर होगी मुलाकात तब तक लिए बने रहे है प्राइम टीवी के साथ नमस्कार